Hello everyone, welcome to School Diary. So इस वीडियो में हम करेंगे हमारे टाइम चैप्टर का lesson number ten, time chapter का नेक्स्ट एक्सरसाइज। और इस एक्सरसाइज में हम पढ़ने वाले हैं टाइम कन्वर्शंस। सो कन्वर्शन का मतलब क्या होता है कि मिनट को सेकंड में करना है ना, आवर को मिनट्स में करना, तो फिर एक डे में कैसे होते हैं, कितने आवर्स होते हैं, कितने मिनट्स होते हैं, तो सारे कन्वर्शंस हम यहाँ पे सीखेंगे। सो यहाँ पे देखिए, इसको करना भी बहुत ही आसान है। जैसे हमने अभी मीटर सेंटीमीटर सब में कन्वर्शन किया था ना, वैसे ही हम यहाँ पर भी करेंगे। ठीक है, जैसे कि देखिए ट्वेल्व आवर्स इंटू मिनट्स, अगर ट्वेल्व आवर्स को मिनट्स में कन्वर्ट करना है तो सबसे पहले हमें पता है कि one hour is equal to sixty minutes है ना, तो twelve hours is equal to sixty, twelve into sixty minutes जो कि होगा सेवन ट्वेंटी। ठीक है, तो इसी तरीके से हमारा अगला एक्सरसाइज है कन्वर्शन के ऊपर, एक्सरसाइज टेन पॉइंट फोर। तो ये है आपका एक्सरसाइज टेन पॉइंट फोर। सो यहाँ पे देखिए सबसे पहले question number one, convert the following into minutes. तो यहाँ पे ना आवर्स में दिया गया है और आपको उनको मिनट्स में करना है। तो हम सबसे पहले कैसे करेंगे देखते हैं। तो हम देखते हैं यहाँ पे करते हैं, हम हर एक्सरसाइज के एक दो क्वेश्चन कर लेंगे, बाकी आप आराम से कर पाएंगे। सो देखिए यहाँ पे हमारा क्वेश्चन है कि फाइव आवर्स को आपको मिनट्स में पता लगाना है। सो हमें पता है कि one hour is equal to sixty minute. ठीक है, ये हमें पता है कि one hour is equal to sixty minute. तो फाइव आवर्स क्या होंगे, तो फाइव आवर्स मतलब फाइव इंटू सिक्सटी है ना। तो अगर हम ये करेंगे तो हमें मिल जाएगा कि फाइव आवर्स में कितने मिनट्स होते हैं। तो आंसर क्या होगा हमारा, सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे फाइव को, जो कि है थ्री हंड्रेड। ठीक है, तो आंसर होगा थ्री हंड्रेड मिनट्स मिनट्स। ठीक है, सो इस तरीके से हमें बाकी भी करने हैं। जैसे नेक्स्ट आप देख सकते हैं नाइनटीन आवर्स, तो यहाँ तो नेक्स्ट में भी आपको यही करना है, नाइनटीन मल्टीप्लाई बाई सिक्सटी। ठीक है, तो आंसर होगा वन वन फोर। अब आगे देखते हैं number three and one by four hours. तो अब देखिए ये हम पता लगाएंगे। सो देखिए हमारा क्वेश्चन है नंबर सी करते हैं थ्री आवर्स, ठीक है, और उसके साथ प्लस वन बाई फोर, ये वन बाई फोर को भी हमें साथ में मिलाना है और मिनट्स का और मिनट्स के बारे में पता लगाना है। सो देखिए वन आवर हमें पता है सिक्सटी मिनट है, है ना, one hour is equal to sixty minute. ठीक है, सो थ्री आवर्स कितना हो गया, सिक्सटी इंटू थ्री। ठीक है, सिक्सटी इंटू थ्री जो कि है हमारा वन एटी, वन एटी मिनट। अब ये ये बन गया। अब हमें इस वन बाई फोर को भी पता लगाना है। सो वन बाई फोर का हमें पता है कि ये क्वार्टर को वन बाई फोर बोलते हैं, है ना। क्वार्टर का मतलब होता है फिफ्टीन मिनट्स। हमने पढ़ा था ना कि फिफ्टीन मिनट्स मतलब one by four, thirty minutes मतलब वन बाई टू, ऐसे हम टाइम के बारे में बोलते हैं। तो वन बाई फोर का मतलब होता है कि फिफ्टीन मिनट्स, ये हम पढ़ चुके हैं। सो इस फिफ्टीन मिनट को भी हमें वन एटी के साथ प्लस कर देना है, तो आपके टोटल मिनट्स बन जाएंगे। ठीक है, जो कि होगा वन नाइन्टी फाइव। सो आंसर होगा वन नाइन्टी फाइव मिनट्स।
तो इसी तरीके से अब आपको आगे भी करना है। आगे का क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर डी में सेवन आवर्स ट्वेंटी मिनट्स तो सेवन आवर्स का हमें पता है हम कैसे करेंगे। सेवन आवर्स के लिए हम करेंगे वन आवर का हमें पता है सिक्सटी मिनट। सेवन आवर्स का कैसे पता लगाएँगे? सिक्सटी इंटू सेवन है ना? तो ये हो गया हमारा सेवन आवर्स। तो जो कि आंसर है हमारा sixty into seven four twenty four twenty और उसके साथ इस ट्वेंटी मिनट्स को भी हमें ऐड करना है क्योंकि ये भी मिनट्स में दिया है पहले से, ठीक है? तो जिसको हम प्लस करेंगे तो आंसर होगा होगा 440 मिनट्स, ठीक है? तो ये होगा इसका आंसर। इसी तरीके से देखते हैं अगला अगला भी आप कर सकते हैं ट्वेल्व आवर्स। अगला भी आप कर सकते हैं ट्वेल्व आवर्स टेन मिनट्स। तो ट्वेल्व आवर्स का मतलब होता है, ट्वेल्व आवर्स का मतलब होता है सिक्सटी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे इंटू ट्वेल्व, जितना भी नंबर है उसको सिक्सटी के साथ मल्टीप्लाई करना है तो हमें सेवन ट्वेंटी आंसर मिल जाएगा। उसके साथ फिर इस टेन मिनट्स को ऐड करना नहीं भूलना है क्योंकि ये सेपरेटली दिया हुआ है, तो इस टेन मिनट को भी ऐड करके सेवन थर्टी मिनट्स, ठीक है, इस तरीके से फाइंड आउट करेंगे। अब इसी तरीके से देखिए आगे भी आपका देखिए सिक्स आवर्स और वन बाई टू, तो वन बाई टू का मतलब हमें पता है कि थर्टी मिनट्स, तो सिक्स आवर्स के लिए हम करेंगे सिक्सटी मल्टीप्लाई बाई सिक्स जो कि सिक्स आवर्स का हो गया, और उसके बाद हमें जो आंसर मिलेगा थ्री सिक्सटी, उसके साथ प्लस करेंगे इस वन बाई टू को भी, वन बाई टू का मतलब होता है थर्टी मिनट्स, तो उस थर्टी मिनट्स को भी प्लस करेंगे जो कि आंसर होगा थ्री नाइन्टी मिनट्स, और ये हमारा आंसर हो गया। अब देखते हैं question number two, convert the following into seconds. अब जैसे कि अभी हमने आवर्स को मिनट्स में किया था, उसी तरीके से मिनट्स को अब हम सेकंड्स में करेंगे, तो वो भी सेम फॉर्मूला है क्योंकि हमें पता है one minute is equal to sixty seconds, ठीक है, सिक्सटी सेकेंड्स होते हैं। तो अगर एट मिनट होगा तो कितना होगा, तो उसको भी हम करेंगे sixty into eight, sixty multiply by eight, ठीक है, तो जो कि हमें आंसर मिलेगा फोर हंड्रेड एंड एटी सेकेंड्स, ठीक है। तो इसी तरीके से अगर आपको मिनट्स को भी सेकंड्स में करना है तो आप क्या करेंगे, सबको मल्टीप्लाई बाय सिक्सटी करेंगे, ठीक है। और नेक्स्ट भी देख लेते हैं फिफ्टीन मिनट्स, तो क्या होगा, फिफ्टीन के लिए हमें इस फिफ्टीन को मल्टीप्लाई करना है सिक्सटी से, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं टेन मिनट्स और थर्टी मिनट्स, ठीक है। So one by two, so ten को सो टेन मिनट्स को मल्टीप्लाई, तो सबसे पहले टेन मिनट्स को करेंगे जो कि होगा सिक्सटी के साथ मल्टीप्लाई बाय टेन, ठीक है, तो आंसर होगा हमारा सिक्स हंड्रेड। उसके साथ ही करें, इस वन बाई टू को करना नहीं भूलेंगे जो कि हमारा थर्टी मिनट्स होता है, तो आंसर होगा सिक्स हंड्रेड एंड थर्टी। और ऐसे हमें आंसर पता लगाना है इन सभी का, ठीक है, सभी का एक ही टेक्निक है। जैसे कि देखिए थ्री मिनट्स है तो थ्री मिनट्स मतलब सिक्सटी मल्टीप्लाई बाई थ्री, उसके साथ फिर फोर्टी फाइव सेकेंड्स को ऐड करना है, तो सिक्सटी मल्टीप्लाई बाई थ्री हमें पता है वन एटी है, उसके साथ हमें प्लस करना है फोर्टी फाइव सेकेंड्स, तो हमें मिल जाएगा इस डी का आंसर। उसी तरीके से 24 मिनट्स और उसके साथ 24 मिनट्स को पहले मल्टीप्लाई बाई 60 करेंगे और फिर उस आंसर के साथ प्लस करेंगे 18 सेकंड्स, क्योंकि इस 18 सेकंड्स को भी सेकंड्स में ऐड करना है। नेक्स्ट में देखिए सबसे पहले 35 को 60 से मल्टीप्लाई करेंगे और 1 बाई फोर मतलब 15, ठीक है, 15 मिनट्स।
सो, मतलब वन बाई फोर्थ मतलब उसका वन क्वार्टर क्वार्टर टाइम एक मिनट का क्वार्टर टाइम जो कि होता है फिफ्टीन सेकेंड्स ठीक है तो सबसे पहले हमने क्या करना है? सिक्सटी को मल्टीप्लाई करना है थर्टी फाइव के साथ और उस आंसर के साथ हम प्लस करेंगे फिफ्टीन सेकेंड्स को क्योंकि वन बाई फोर दिया है। जैसे यहाँ पे हमने थर्टी सेकेंड्स को प्लस किया था यहाँ पे हम फिफ्टीन सेकेंड्स को प्लस करेंगे और आंसर ढूंढेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं थ्री आवर्स अब यहाँ पे आवर्स में दिया है। तो अब यहाँ पे देखिए ध्यान देना है मिनट्स होता तो हमें सिर्फ़ एक बार 60 से मल्टीप्लाई करना होता, लेकिन यहाँ पे हमें आवर्स को 60 में करना है तो पहले हमें इसे मिनट में करना है, जो कि हम मिनट में करने के लिए हम इसे 60 से मल्टीप्लाई करते हैं, उसके बाद मिनट से फिर उसको सेकंड्स में करना है, क्योंकि क्वेश्चन हमारा सेकंड्स है तो फिर से हम उसे 60 से मल्टीप्लाई करेंगे, इसका मतलब है दो बार हमें 60 से इस थ्री को मल्टीप्लाई करना है, जो कि हमारा आंसर होगा। Ten thousand eight hundred seconds ठीक है? मतलब पहले सिक्सटी से सिक्सटी को मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री थाउज़ेंड सिक्स हंड्रेड आएगा। उसके साथ फिर हमें थ्री को मल्टीप्लाई करना है तो हमें ये आंसर मिलेगा। अब इसी तरीके से टेन आवर्स को करने के लिए भी हम क्या करेंगे? दो बार हमें सिक्सटी से मल्टीप्लाई करना है। पहले हमने इसको मिनट बना दिया, एक बार सिक्सटी से मल्टीप्लाई करके फिर फिर से सिक्सटी से मल्टीप्लाई करके हमने इसको सेकेंड्स में बना दिया, ठीक है? और हमें आंसर मिल जाएगा थर्टी सिक्स थाउज़ेंड सेकेंड्स, ठीक है? सो ऐसे हम करेंगे क्वेश्चन नंबर टू। अब आगे देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री में कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स दिए हैं। We went for a movie whose duration was हम एक मूवी के लिए गए थे, उसका ड्यूरेशन ड्यूरेशन मतलब उस मतलब कितने समय का वो मूवी था, पूरा टाइम उस मूवी को चलाने में कितना लगा, ठीक है? So duration was one hour and fifteen minutes तो इतना समय लगा उस मूवी को देखने में। What was the length of the movie in minutes अब देखिए यहाँ पे भी कुछ भी नहीं है, जो ये वाले दो क्वेश्चन किया ना वही है, लेकिन इसको बस एक वर्ड प्रॉब्लम में दिया हुआ है। तो देखिए वन आवर वन आवर है हमारे पास और 15 मिनट्स है और हमें आंसर ढूंढना है मिनट्स में। तो 15 मिनट तो पहले से रेडी है, मिनट्स में है, बस इस वन आवर को हमें मिनट में करने की ज़रूरत है। तो वन आवर को मिनट में करने के लिए वन मल्टीप्लाई बाय सिक्सटी, ठीक है। तो हमें पता है कि one hour is equal to sixty minutes, तो उस सिक्सटी मिनट्स के साथ हम प्लस करेंगे इस फिफ्टीन मिनट्स को भी, तो हमारा आंसर होगा सेवेंटी फाइव मिनट्स, ठीक है, जो कि हमें मिल जाएगा आंसर। अब देखते हैं नेक्स्ट, देखिए number B, Raman went to see a cricket match, ठीक है, रामन एक क्रिकेट मैच देखने जाते हैं। उसके बाद ही रीच्ड द स्टेडियम, वो कहाँ, वो कब पहुँचते हैं स्टेडियम में? 6:45 पीएम, शाम के 6:45 पीएम में वो पहुँचते हैं। And was late by half an hour, और वो आधे घंटे लेट हो जाते हैं। By how many minutes was he late and at what time did the match start. अब अब देखिए यहाँ पे आपको कैसे करना है। देखिए यहाँ पे बताया है कि ये जो टाइमिंग है जब वो रामन जो है सो रामन जो है क्रिकेट मैच देखने पहुँचते हैं 6:45 पीएम में और बताया है कि ये जो है आधे घंटे लेट पहुँचे हैं। सो, आधे घंटे का मतलब क्या है? 30 मिनट्स ठीक है? 30 मिनट्स वो लेट हो गए हैं। हमें पता है हाँ one by two half an hour का मतलब होता है 30 मिनट्स। तो देखिए 45 में टाइम होता है नाइन में होता है 45 ठीक है? सो, ये 45 का टाइम कब होता है? नाइन में। जब हमारा मिनट है नाइन में होता है तो यहाँ पे जो टाइम है वो है 45 तो वो आधे घंटे लेट पहुँचे। तो उन्हें कितने बजे पहुँचना था? उन्हें 6:15 को पहुँचना था है ना? क्योंकि थ्री तो हम एकदम आधा घंटा क्लॉक में पीछे आ जाएँगे कि इस टाइम में उनको पहुँचना था जो कि वो लेट पहुँचे और 45 हो गया। तो यहाँ पर क्या टाइम होगा? तो हमें 30 से इसे माइनस करना है या फिर हम ऐसे जनरली समझ भी सकते हैं कि क्लॉक में हमें पूरा आधा घंटा पीछे आ जाना है, जो कि आपका होगा थ्री पे। तो यहाँ पे थ्री पे क्या टाइमिंग होगी आपकी? फिफ्टीन। सो हमें तो उनको कितने बजे पहुँचना था? उनको सिक्स फिफ्टीन को पहुँचना था और वो आधे घंटे लेट पहुँचे, इसीलिए वो फोर्टी फाइव में पहुँचे थे। ठीक है तो यहाँ पे आंसर होगा कि उन्हें सिक्स फिफ्टीन को पहुँचना था और वो कितने घंटे लेट हुए, उसका आंसर होगा थर्टी मिनट्स। अब देखते हैं next number B, an athlete ran a race in five minutes twenty six seconds. तो एथलीट जो है, एक एथलीट मतलब जो रेस करते हैं, ठीक है, जो स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करते हैं, स्पोर्ट्स इवेंट्स में, ठीक है, तो वो जो है भागते हैं रेस में फाइव मिनट्स ट्वेंटी सिक्स सेकेंड्स के लिए। उसके बाद how many seconds did he complete the race, तो अब कितने सेकेंड्स में वो जो है रेस को कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे जो है मिनट्स में दिया है और सेकेंड्स में, तो पूरा टोटल उनको सेकेंड्स में बताना है, तो इस मिनट को भी आपको सेकेंड्स में कन्वर्ट करना है, तो उसके लिए भी आप करेंगे मल्टीप्लाई बाय सिक्सटी, ठीक है। तो यहाँ पर भी आप क्या करेंगे, सबसे पहले इस फाइव को जो है सिक्सटी मल्टीप्लाई बाय फाइव करेंगे, ठीक है, तो हमें आंसर मिलेगा थ्री हंड्रेड और उस थ्री हंड्रेड के साथ इस ट्वेंटी फाइव सेकेंड्स को प्लस करेंगे, जो कि पहले से सेकेंड्स में दिया है, सेकेंड सेकेंड्स को ही हम प्लस कर सकते हैं ना, तो हमारा आंसर होगा थ्री हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स सेकेंड्स। अब नेक्स्ट देखते हैं number D, it takes three and half hours, three and half, तो थ्री एंड हाफ का मतलब क्या होता है, थ्री आवर्स और एक हाफ आवर्स, जो हमने यहाँ पे ऐसे टाइप में देखा था, ठीक है। तो थ्री एंड हाफ आवर्स लगे to reach my grandma's house, grandma's house पहुँचने में इतना समय लगा। How long does it take it minutes, अब इसको इस थ्री एंड हाफ आवर को आपको मिनट्स में कन्वर्ट करना है, तो सबसे पहले हम थ्री को कन्वर्ट करेंगे, ठीक है, तो कैसे करेंगे, one hour is equal to sixty minutes, तो three hours is equal to sixty multiply by three, जो कि हो जाएगा वन एटी मिनट्स, ठीक है। तो इस वन एटी मिनट्स के साथ इस वन बाई टू को भी प्लस करेंगे, जो कि है आपका थर्टी मिनट्स। तो उस थर्टी मिनट्स को भी प्लस करने के बाद आपका आंसर होगा टू वन ज़ीरो ठीक है टू हंड्रेड टेन मिनट्स सो इस तरीके से आप इसको प्लस करेंगे और आंसर ढूंढेंगे। और कंप्लीट करेंगे ये एक्सरसाइज और अब मिलते हैं अगले एक्सरसाइज में। तब तक के लिए बाय बाय टेक केयर।